सुंदर सा डिज़ाइन लेकर आज हम आए हैं। नमस्कार दोस्तों, sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप?
आइए शुरू करते हैं ये सुंदर सी बुनाई का वीडियो। आप देख रहे हैं कितना प्यारा ये डिज़ाइन है और ये जानकर आपको बहुत खुशी होगी कि ये सिर्फ आठ सिलाइयों का है, एट रो रिपीट pattern है और एट रोज़ में भी जो उल्टी सिलाइयाँ हैं वो उल्टी ही बुनी जाएंगी। तो सिर्फ चार सिलाइयों का ये डिज़ाइन हुआ, बाकी चार सिलाइयाँ प्लेन उल्टी ही बुनी जानी हैं। बहुत ही आसान है। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। अगर आप साइड में यहाँ पर कुछ फंदे गार्टर स्टिच जो दोनों तरफ से सीधे सीधे या उल्टे उल्टे लेकर बनाते हैं, उस तरह से अगर बनाएंगे तो आप shawl भी बना सकते हैं ladies cardigan के लिए। ये वैसे बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। इसके लिए मल्टीपल ऑफ टेन प्लस टू, दस के गुणा से जमा दो फंदे लिए हैं, दो फंदे किनारों के और दस दस फंदों के गुणा से दस बीस तीस चालीस से ये बुनाई पड़ेगी। तो पहली सिलाई शुरू करते हैं हम। किनारे का फंदा हम स्लिप करा सकते हैं या कुछ भी कर लीजिए, उसमें कोई ऐसे बंधन बाधा नहीं है, आपको जो भी करना है आप कर सकते हैं। अब हमने ये ऊन लपेटी एक फंदा बनाने के लिए, इसके बाद तीन फंदे हमने सीधे बुने, फिर एक फंदा स्लिप कराया, बिना बुने हुए उतारा, दो सीधे फंदों का जोड़ा बुना। ये जो बिना बुना हुआ फंदा है इसको इस फंदे के ऊपर से उतार दिया, फिर तीन सीधे फंदे बुने। इसके बाद फिर से एक फंदा हमने बनाया ये और अगला एक फंदा सीधा बुना। इस तरह से दस फंदों में हमने ये काम किया। आगे हम अभी और एक बार देखते हैं। आपसे एक अनुरोध है, एक ट्रिक मैं बताती हूँ कि इसको आप अपनी किसी कॉपी पर लिख लीजिए और फिर आप आसानी से इसको दोहरा सकते हैं। देखिए, एक फंदा बनाया हमने, तीन फंदे सीधे, उसके बाद एक फंदा बिना बुने हुए स्लिप करा के उतार लिया, अगले दो फंदों का सीधे से जोड़ा, स्लिप कराए हुए फंदे को इसके ऊपर से उतारना है, अगले तीन फंदे सीधे, फिर हमको एक फंदा बनाना है इस तरह से और ये एक फंदा सीधा, यही हमको दोहराना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर अंग्रेजी की शब्दावली से हम बुनाई करते हैं तो काफ़ी आसान हो जाता है, उसको लिखना बहुत आसान है। जैसे इसको हम मेक वन लिख देते हैं, एक फंदा बनाया, इसको हम के थ्री कह देते हैं, बस तीन सीधे हो गए, ये स्लिप वन हो गया, ये के टू टुगेदर, दो सीधे फंदों का जोड़ा, ये होता है pass slip stitch over P S S O और ये है के थ्री फिर से तीन सीधे, और ये मेक वन एम वन लिखते हैं इसको, और ये knit वन के वन लिखते हैं। ये हमारा किनारे का फंदा है, इसको हमने सीधा बुन लिया। इस तरह से ये हमने पहली सलाई अपनी पूरी करी। दूसरी सलाई रॉन्ग साइड, जितनी भी दो चार छः वाली सलाइयाँ हैं वो सब हमारे उल्टी ही बुनी जाएंगी। आप पहले फंदे को स्लिप कराएं या बुने, जैसे आपकी खुशी आप कर सकते हैं। बाकी सारे फंदों को हमें उल्टा बुनना है। जो हमने बनाए थे फंदे, मेक वन जो किया था, ऊन लपेटकर जो हमने फंदे बनाए हैं वो भी देखिए, अभी मैं दिखाती हूँ आपको। वो ये आया, इसको आसानी से आप उल्टा उल्टा पूरी सिलाई को हमें बुनना है। दूसरी सिलाई हमारी पूरी हो गई। अब मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, आप समझें अगर तो। देखिए ये यहाँ पर एक हमारा दो का जोड़ा जो बन रहा है वो यहाँ बन रहा है, बीच में होता है। फिर ये जाली पड़ रही है, तो ये जाली पड़ती जाती है तो ये फंदे बढ़ते जाते हैं, ये घटते जाते हैं, ये बढ़ते जाते हैं। इस तरह से जब आप थोड़ा सा भी बुन लेंगे तो फिर आपको आइडिया पड़ जाएगा। अब हम आ गए तीसरी सिलाई, थर्ड रो पर। रो थ्री, तीसरी सिलाई पर अब हम आ गए। पहले फंदे को आप स्लिप करा लें, बिना बुने उतार लें या जो भी करना है। तो मैं इसको बिना बुने उतार रही हूँ, ऊन मैं पीछे की तरफ ले गई, आगे मुझे बुनना है। एक फंदा सीधा, एक फंदा बनाया, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने हुए उतारा, स्लिप कराया, अगले दो फंदों में सीधे का जोड़ा, स्लिप कराए फंदे को इनके ऊपर से उतार दिया। उसके बाद दो सीधे फंदे और फिर एक फंदा बनाया, फिर दो सीधे फंदे। यही हमको दोहराना है। देखिए फिर से एक बार देखते हैं। एक सीधा, एक बनाया, दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर दो सीधे फंदों का जोड़ा, इस स्लिप कराए हुए फंदों को इसके ऊपर से उतार दिया, अगले दो फंदे सीधे, फिर एक फंदा बनाया और फिर दो फंदे सीधे। जाली के लिए हम दो बार फंदा बना रहे हैं जिससे ये हमारी जाली बनती है। फिर से एक बार दोहरा रहे हैं हम। देखिए एक फंदा सीधा, एक फंदा बनाया, दो फंदे सीधे, उसके बाद एक फंदा स्लिप कराया, अगले दो फंदों का सीधे से जोड़ा, स्लिप कराए हुए फंदों को इसके ऊपर से उतार दिया, फिर दो फंदे सीधे, फिर एक फंदा बनाया, फिर दो फंदे सीधे। यहाँ तक हमारा डिज़ाइन है। ये हमारा किनारे का फंदा है, इसको हम सीधा बुन रहे हैं। तीसरी सिलाई हमारी पूरी हो गई। चौथी सिलाई आसान पूरी हमको उल्टी बुननी है।
ये उल्टा बुनते हुए चौथी सिलाई हमने पूरी करी। फिफ्थ रो, पांचवी सिलाई पर अब हम आ गए हैं। पहला फंदा हमने स्लिप करा के उतार दिया, ऊन पीछे की तरफ ले गए। पांचवी सिलाई, दो फंदे सीधे, एक फंदा बनाया, ये एक फंदा बनाया, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा स्लिप कराया, अगले दो फंदों का सीधे से जोड़ा, स्लिप कराए हुए फंदे को इसके ऊपर से उतारा। उसके बाद एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा बनाया और फिर तीन फंदे सीधे, थ्री स्टिचेस को ये बुन लिया। फिर से देखते हैं अब एक बार, ये टू, टू स्टिचेस को सीधा बुना, एक फंदा बनाया, मेक वन हो गया, फिर एक फंदा वन स्टिच सीधा बुना, ये स्लिप वन हो गया, स्लिप कराया, दो सीधे फंदों का जोड़ा, टू स्टिचेस टुगेदर हो गया, स्लिप कराए हुए फंदों को इसके ऊपर से उतारा, वन स्टिच सीधा बुना, ये एक मेक वन बनाया एक फंदा और ये थ्री स्टिचेस को, तीन फंदों को हमने सीधा बुना। इस तरह से ये हम पांचवी सिलाई बुन रहे हैं। एक बार और दोहराएंगे हम इसको। दो फंदे सीधे, एक बनाया, एक फंदा सीधा, एक स्लिप कराया। स्लिप के बाद हमें दो सीधे का जोड़ा बनाना होता है और उसके बाद इसको उतारना होता है। बाकी फंदे आगे पीछे खिसक रहे हैं। एक फंदा सीधा, एक फंदा बनाया और तीन फंदे हमने सीधे बुने। ये हमारी पांचवी सिलाई, आखिरी फंदा किनारे का हमने सीधा बुन लिया। फिफ्थ रो, पांचवी सिलाई हमारी पूरी हो गई। ये हम अब सिक्स्थ रो पर आ गए। पहला फंदा हमने स्लिप कराया और छठी सिलाई हमको पूरी उल्टी बुननी है। sarada knitting channel में बहुत सुंदर अच्छे बुनाई और क्रोशिया के वीडियोस हैं, उनको आप ज़रूर देखें। सिक्स्थ रो, छठी सिलाई के हम लास्ट में आ गए। ये हमने छठी सिलाई पूरी करी। अब हम आ गए सातवीं सिलाई पर। सेवेंथ रो, सातवीं सिलाई पर हम आ गए। पहला फंदा हमने स्लिप कराया, तीन फंदे सीधे, एक फंदा बनाया, एक फंदा स्लिप कराया, अगले दो सीधे फंदों का जोड़ा, स्लिप कराए हुए फंदों को इसके ऊपर से उतार दिया, फिर एक फंदा बनाया और फिर चार, फोर स्टिचेस को सीधा बुना, दो, तीन और चार। फिर से दोहराएंगे हम यहाँ से, तीन फंदे सीधे, एक फंदा बनाया, एक फंदा स्लिप कराया, अगले दो सीधे फंदों का जोड़ा, स्लिप कराए हुए फंदों को इसके ऊपर से उतार दिया, फिर एक फंदा बनाया और फिर फोर, चार स्टिचेस को सीधा बुना। ये हमने चार फंदे सीधे बुन दिए। अब उसके बाद फिर से हम दोहरा रहे हैं, तीन फंदे सीधे, एक फंदा बनाया, एक फंदा स्लिप कराया, दो सीधे फंदों का जोड़ा, स्लिप कराए हुए फंदों को इसके ऊपर से उतारा, एक फंदा बनाया और फोर स्टिचेस को सीधा बुना। इस तरह से ये हमारी सातवीं सिलाई, ये आखिरी हमारा किनारे का फंदा, इसको हमने सीधा बुन लिया। सेवन रोज सातवीं सिलाई हो गई। आठवीं सिलाई सारी उल्टी सिलाइयों के जैसी जो है वो हमको पूरी उल्टी बुननी है। आसानी से डिज़ाइन पड़ गया, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये आठवीं सिलाई हम डिज़ाइन की आठवीं सिलाई हम उल्टी बुन रहे हैं। इन्हीं आठ सिलाइयों को हमें दोहराना है और देखिए इतना बढ़िया ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और जैसे मैंने आपको बताया कि आप इसको कॉपी पे लिख लीजिए जब बोला जाता है और उसको आप देखकर फिर आप बुन सकते हैं। वैसे तो देखिए बुनते बुनते आपको समझ आ जाएगा कि ये सीधी लाइन जा रही है और यहाँ पर ये हमारा जोड़ा बना है तो ये बढ़ तो ये फंदे बढ़ा रहे हैं, घटा रहे हैं, ये एकदम समझ में आ जाता है जब हम थोड़ा सा बुनते हैं। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक देखते रहिए sarada knitting channel. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।